Hello and welcome to Unacademy. क्या हाल चाल है आप सभी के? शुरू करें आज के session को। तो आप सभी जानते हैं आज अनअकैडमी इंडिया में UPSC CSE की तैयारी का सबसे बड़ा platform है। Subscription पर आपको मेरे साथ साथ इंडिया के टॉप एडुकेटर से पढ़ने का मौका मिलेगा। भूगोल lakshya 2023 Indian Geography है ना, इंडिया कॉम्प्रिहेंसिव geography बहुत डिटेल्ड में कर रहे हैं हम, और फॉर्मूला हमारा सेम फॉर्मूला है, एनपीआर फॉर्मूला। इसी फॉर्मूले से आपका यूपीएससी प्रीलिम्स क्वालिफाई होने वाला है। ठीक है, तो उम्मीद कर रहा हूं कि आप सभी लोग अच्छे से नोट्स बना रहे हैं और रेगुलर रिवीजन कर रहे हैं। तो मेरा नाम है Naveen Tanwar, 9 ईयर टीचिंग एक्सपीरियंस है, 6 टाइम मेंस इंटरव्यू का एक्सपीरियंस है, मंथली करंट अफेयर मैगजीन का एडिटर रहा हूँ, geography से मास्टर्स, यूजीसी नेट जेआरएफ दोनों क्वालिफाइड हूँ। Online teaching experience more than 3000 hours है। ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, इसी पे सभी क्लासेस के पीडीएफ, आने वाली क्लासेस का नोटिफिकेशन, ओके, मोटिवेशन, और अगर Subscription से पहले कोई भी किसी भी तरह का डाउट है आप मुझे इधर टैग करके मैसेज कर सकते हैं ताकि मैं आपके डाउट का रिप्लाई कर सकूं। कम्युनिटी पर रेगुलर अपडेट्स के लिए भी आप मुझे फॉलो कीजिए। अनअकैडमी Subscription लेना है तो आपके पास दो विकल्प है। पहला विकल्प है प्लस और सेकंड विकल्प है आइकॉनिक। कोई भी लीजिए, चाहे जनरल स्टडीज का Subscription लो, चाहे ऑप्शनल का लो, चाहे कॉम्बो जिसमें जीएस प्लस ऑप्शनल दोनों आएंगे आपको। तो आपके पास या तो प्लस ले लीजिए, प्लस में 12, 18, 24, 36 महीने का कोई, सेम आइकॉनिक भी 12, 18, 24, 36 महीने किसी भी ड्यूरेशन का आप ले सकते हो। फॉर एग्जाम्पल आपने 12 महीने वाला लिया, अट्ठावन हजार एक सौ उनासी वाला, जैसे ही मेरा रेफरल कोड NAVEEN1 लगाओगे आपको 10% डिस्काउंट मिलेगा और मेरी गाइडेंस भी मिलेगी। तो ये 52,000 के आसपास हो जाएगा। सेम आइकॉनिक अगर आपने लिया 79,000 वाला, जैसे ही आप मेरा रेफरल कोड NAVEEN1 अप्लाई करोगे आपको ये 10% डिस्काउंट होके 71,000 के आसपास मिल जाएगा। तो कोई भी आपका Subscription हो, जैसे ही आप NAVEEN1 रेफरल कोड लगाओगे आपको 10% डिस्काउंट मिलेगा ही मिलेगा। अनअकैडमी क्यों ज्वाइन करना है, रिजल्ट देख लीजिए, 2020-21 का बेस्ट एजुकेटर्स है हमारे पास, है ना। ऑप्शनल को चेंज करने का फ्लेक्सिबिलिटी है, लाइव देखो, रिकॉर्डेड देखो, जो चाहे जैसा। डाउट सॉल्विंग सेशंस है, कॉम्प्रिहेंसिव नोट्स मिलेगा, एंड टू एंड प्रिपरेशन होगा, लाइव मेंटरशिप और daily mains question answer writing practice भी है।
2024 वाले बच्चों के लिए नया बैच लॉन्च हो रहा है 19 जनवरी से। ये बैच इंग्लिश में होगा। UPSC CSE 2024 को हमने इसमें टारगेट किया। पूरा इसमें एनसीईआरटी, सीसेट वगैरह सब कवरेज होगा। इंडिया टॉप एडुकेटर्स है इस बैच के अंदर। तो कब शुरू हो रहा है ये? 19 जनवरी से। ये इस बैच का नाम है एक्सपीडिशन बैच। तो आप इसमें ज्वाइन कर सकते हैं। टॉप एडुकेटर्स है अनअकैडमी के इस बैच में। जो बच्चा एक बार के में फीस नहीं दे सकता वो मंथली इंस्टॉलमेंट में ईएमआई में Subscription की फीस पे कर सकता है। और टेस्ट सीरीज मैंने आपको बताया है 2024-23 वाले बच्चे, अगर बेटा आपने एनपीआर फॉर्मूला जो मैंने बताया है उसमें जो प्रैक्टिस के लिए आपको मात्र ये उन्नीस सौ निन्यानवे रुपए में टेस्ट सीरीज मिल जाएगी और मेरा रेफरल कोड NAVEEN1 लगाओगे तो 10% का डिस्काउंट आपको और मिल जाएगा। और क्या चाहिए? भारत का भूगोल पढ़ रहे हैं हम, भारत का अपवाह तंत्र चल रहा है। नोट्स वगैरह आप बना रहे हो? नोट्स वगैरह बन रहे हैं? ठीक है, ओके, ठीक। तो आज हम शुरुआत कर रहे हैं, हमारी प्रायद्वीपीय अपवाह तंत्र चल रहा है बेटा। प्रायद्वीपीय अपवाह तंत्र, ये वाला अपवाह तंत्र चल रहा है और इस प्रायद्वीपीय अपवाह तंत्र में हमारा महानदी हो चुका है और गोदावरी हो चुका है। आज जबरदस्त, आज होगा जबरदस्त एक कृष्णा और कावेरी, इन दोनों नदियों को करेंगे और कुछ बहुत ही शानदार आपको जानकारियां भी मिलेगी इन दोनों रिवर के बारे में। तो प्रायद्वीपीय अपवाह तंत्र की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो महानदी हो गई थी कल और उसके बाद ये फॉल्स पॉइंट याद रखना बेटा, है ना, फॉल्स पॉइंट, ये यूपीएससी का कुछ नहीं पता क्या पूछ ले। फॉल्स पॉइंट कहां पे है याद रखना, कहां पे, किस स्टेट में है। अगर मैं आपसे पूछता हूं फॉल्स पॉइंट किस राज्य में है, राज्य का नाम बताओ, राज्य किस राज्य में है, तो क्या जवाब दोगे आप? वेस्ट बंगाल। अरे वाह, इतने मुझे यकीन था, मुझे यकीन था इतने इंटेलिजेंट जवाब आने ही वाले हैं। क्या होगा? रिवीजन कर लो दोस्तों, रिवीजन कर लो, बच जाओगे, है ना, वरना 2023 से 2024 में धकेल दिए जाओगे। रिवीजन जो बच्चा नहीं करेगा, दिस इज पीक टाइम। और जैसे ही फरवरी शुरू होगा ना, जैसे ही नोटिफिकेशन आएगा, भाई समस्या बहुत बढ़ने वाली है।
गोदावरी हो गया था, गोदावरी अभी बात करते हैं कृष्णा की, गोदावरी हो गया, कृष्णा की बात करेंगे, कृष्णा, कृष्णा की बात करते हैं, कृष्णा नदी। महाबलेश्वर महाराष्ट्र, वेस्टर्न घाट याद है ना बेटा, वेस्टर्न घाट, ठीक है, ये पूरा आपका वेस्टर्न घाट है। तो महाबलेश्वर से ये निकल रही है, ठीक है, और महाबलेश्वर से निकल के ये पूर्व की ओर चलना, मतलब आपका इधर बंगाल की खाड़ी है, Bay of Bengal, Bay of Bengal की ओर चलती है। तो, तो इसके पश्चिम में है वेस्टर्न घाट। और कल अगर आपको याद हो मैंने आपको एक बालाघाट रेंज बताई थी, बालाघाट रेंज। क्या, क्या कोई बच्चा मुझे बताएगा बालाघाट से कौन सी नदी थी जो गोदावरी की एक सहायक नदी थी? बालाघाट से है ना, बालाघाट याद है ना आपको, बालाघाट कल मैंने आपको बताया था, बालाघाट से एक रिवर निकल रही थी, बालाघाट रेंज है ये आपकी, ठीक है। इधर वही आपकी ईस्टर्न घाट है, इसके साउथ वेस्ट में ईस्टर्न घाट, ठीक। और यहां से आपकी ये निकल रही है, बालाघाट से कौन सी रिवर निकल रही थी? मंजीरा। ओके चलो ठीक है, याद है आपको। तो दिस इज कृष्णा, है ना, कृष्णा रिवर है ये, कृष्णा रिवर है। अब इस कृष्णा की कुछ विशेषताएं, पहली बात कृष्णा के बारे में लिख लेते हैं। कृष्णा के बारे में पहला पॉइंट, ये प्रायद्वीपीय भारत की, प्रायद्वीपीय भारत की पूर्व की ओर बहने वाली, बहने वाली दूसरी सबसे बड़ी नदी, दूसरी सेकंड सबसे बड़ी नदी है। अच्छा, तो पहली सबसे बड़ी नदी कौन सी है? अनडाउटेडली गोदावरी। चलो अब एक जबरदस्त इंफॉर्मेशन, अगर इकोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से देखे, पारिस्थितिकी रूप से, पारिस्थितिकी रूप से यहां इस पॉइंट को अलग से लिखना काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। ये, अ, यूपीएससी पता नहीं पूछेगा या नहीं पूछेगा, लेकिन मैं आपको बता देता हूं। इकोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से, है ना, इकोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से, पारिस्थितिकी दृष्टिकोण से यह दुनिया की सबसे विनाशकारी नदियों में से एक है, नदियों में से एक है। अरे सर ये क्या बोल दिया आपने, कृष्णा के बारे में ऐसी बातें कैसे बोल सकते हो आप, ऐसा क्यों है ना, ये ऐसा क्यों हुआ? इकोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से ये इतनी डिजास्ट्रस रिवर क्यों है? उसका रीजन है बेटा, क्योंकि मॉनसून पीरियड में जब दक्षिणी पश्चिमी मॉनसून का पीरियड होता है, क्योंकि इसका कारण लिखते हैं क्योंकि मॉनसून पीरियड में जबरदस्त सॉइल इरोजन करती है, सॉइल इरोजन, सॉइल इरोजन चलेगा। ओके, कुछ इंपॉर्टेंट सिटीज है, इंपॉर्टेंट सिटीज देख लो इसके, इसके तट पर important cities, important cities and tourist centres. Satara, ठीक है, सतारा। उसके बाद सतारा के बाद आपने नाम सुना होगा अमरावती, अमरावती, यस अमरावती और विजयवाड़ा।
विजयवाड़ा। बेटा एक अमरावती रिवर है, ओके, एक अमरावती रिवर पढ़ेंगे जब हम कावेरी को पढ़ने वाले हैं। यहां पे ये अमरावती शहर है जो कि किस पे है, ये कृष्णा पे है। यहां पे मैं लिख देता हूं अलग से, हम क्या पढ़ रहे हैं, कृष्णा, कृष्णा नदी, कृष्णा नदी चल रही है हमारी। कहां से निकल रही है? महाराष्ट्र में महाबलेश्वर से। अगर इसकी लेंथ की बात करें बेटा, लेंथ कितनी लंबी है ये रिवर, अगर इसकी लेंथ की बात करें तो लगभग लगभग 1400 किलोमीटर, लगभग 1400 किलोमीटर लंबी ये रिवर है। Well done. अभी बहुत, एक सेकेंड रुको, आपके कमेंट पिक्चर क्वालिटी इंप्रूव कर लेता हूं। ओके, अब ये चली है यहां से कृष्णा, ठीक है, कृष्णा है ये। इधर बंगाल की खाड़ी में ये अपने डेल्टा का निर्माण, बंगाल की खाड़ी, ठीक है, कहां पे? आंध्र प्रदेश। अच्छा, तो जो कल मैंने आपको गोदावरी पढ़ाई थी, गोदावरी अपना डेल्टा किस स्टेट में बना रही थी, जरा कमेंट सेक्शन में लिख के बताइए। जो ये तो कृष्णा रिवर हो गई बेटा, दिस इज कृष्णा। तो जो गोदावरी है, गोदावरी अपना डेल्टा कहां बना रही थी? ये है कृष्णा रिवर, चल ठीक है, वो भी आंध्र प्रदेश में है। तो अब इसकी, अब मुझे बताओ, this is A and this is B, तो लेफ्ट हैंड साइड कौन सा है, राइट हैंड साइड कौन सा है, बताइए। Left hand side and right hand side.
B is right, A is left. ये रोजाना मैं आपको इसलिए याद करा रहा हूं ताकि किसी भी कीमत पे आप, किसी भी कीमत पे आप इसको गलत ना करें। यूपीएससी ऐसे भी पूछ सकता है left hand side and right hand side. आज ओके, चलो अब शुरू करते हैं। एक रिवर है यहां की भीम, भीम, और भीम की सहायक नदी है सेना, भीम सेना, भीम सेना याद रहेगा। एक और अन्य सहायक नदी है मूसी, और एक और सहायक नदी है मुनेरू। इस मूसी और मुनेरू के बीच में दो और छोटी सहायक नदियां हैं, हलिया और Paleru. This is Haliya, this is Paleru. चलेगा। एक और यहां पे इसकी छोटी सी सहायक नदी है, छोटी सी सहायक नदी डॉन, है ना, डॉन, दिस इज डॉन। लिखो फटाफट, ठीक है। अब चलते हैं राइट हैंड साइड पे। राइट हैंड साइड कोयना है ना, कोयना रिवर, कोयना का है ना एक, this is Koyna river. Again एक और छोटी सी सहायक नदी है वरना, कोयना वरना। उसके बाद पंचगंगा, एक और है दूध गंगा, उसके बाद है घाट प्रभा, दिस इज घाट प्रभा।
मालप्रभा, फिर एक है तुंग, एक है Bhadra. This is Tung, this is Bhadra, और ये आपस में जब मिल जाती है तब बनती है तुंगभद्रा, तुंगभद्रा। चलेगा? अच्छा, कल मैंने आपको एक रिवर बताई थी, कल मैंने आपको एक रिवर बताई थी धरना, कल मैंने आपको एक रिवर बताई थी धरना, ये किसकी सहायक नदी थी? धरना किसकी सहायक नदी है बताओ? ठीक है, और एक मैंने आपको बताई थी पूर्णा, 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 एक मैंने आपको पूर्णा रिवर बताई थी। अब मुझे आप बता दो जो पूर्णा रिवर है वो गोदावरी की राइट हैंड साइड पे सहायक नदी है या लेफ्ट हैंड साइड पे? पूर्णा लेफ्ट हैंड साइड पे है या राइट हैंड साइड पे? लेफ्ट हैंड साइड। ठीक है, ये याद रखते रहना बेटा, ये याद रखते रहना क्योंकि यूपीएससी है वो कुछ भी पूछ सकता है। चलो ठीक, अब यहां पे कुछ और बताना है मुझे, कुछ और बताते हैं आपको, कुछ टेम्पल्स देखते हैं ना, टेम्पल्स लिख लिया आप लोगों ने? लिख लो, स्क्रीनशॉट खींच लो, जो आपका मन करे वो कर लीजिए यहां पे। अच्छा, इधर इसकी लेफ्ट हैंड साइड पे ही, लेफ्ट हैंड साइड पे दो अन्य नदियों के नाम बता देता हूं, अगर यूपीएससी पूछता है तो उसको हम एलिमिनेट कर लेंगे, चलेगा?
लेफ्ट हैंड साइड पे ही, लेफ्ट हैंड साइड पे ही दो अन्य सहायक नदी, left hand side, left hand side एक रिवर है डिंडी और एक है पोड्डावेगु, ठीक। ये रिवर्स है, एक है डिंडी, एक है पेड्डावेगु, लेफ्ट हैंड साइड की रिवर है। राइट हैंड साइड पे तो इतने से काम चल जाएगा, लेफ्ट हैंड साइड की दो एक्स्ट्रा रिवर बता दी मैंने, डिंडी और पेड्डावेगु। चले यहां से आगे चलते हैं। ओके, अब इस पे देखते हैं हम कुछ हिस्टोरिकल साइट्स, है ना, हिस्टोरिकल साइट्स देखते हैं। हिस्टोरिकल साइट्स, पहला कुछ टेम्पल्स देखते हैं बेटा, टेम्पल्स। यहां पे कुछ टेम्पल्स आपको देखने को मिलेंगे। टेम्पल्स मतलब टेम्पल्स का symbol, this is symbol of temples. लेकिन आप टेम्पल्स के बारे में जानना चाह रहे हो, लेकिन टेम्पल्स को जानने से पहले आपको क्या करना होगा? आप समझदार हो, क्या करना है आपको? यस, क्लास को लाइक कीजिए। यस, एक बच्चा कह रहा है सर आपका पूरा क्लास कहाँ मिलेगा? यूट्यूब वाली यूट्यूब पे मिलेगी, अनअकैडमी प्लस वाली ऐप पे मिलेगी और स्पेशल क्लास भी एप्लीकेशन पे मिलेगी। नैतिक जिम्मेदारी को निभाइए। नैतिक जिम्मेदारी मैं इसलिए बोलता हूं यार, हम मेहनत कर रहे हैं आप लोगों के लिए, आपका बनता है थोड़ा सा कंट्रीब्यूशन करना।
चलो अब चलते हैं टेम्पल्स की बात करते हैं, टेम्पल्स की बात करते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे मालप्रभा। जो मालप्रभा रिवर है, मालप्रभा नदी है ना, इस नदी के तट पर इसके आसपास कौन कौन से मंदिर है, बड़ा इंपॉर्टेंट है। पहला टेंपल है एहोल, सेकंड एहोल मंदिर, सेकंड है <clears throat> बादामी टेम्पल्स है, और पट्टादकल मंदिर। ये सब मालप्रभा पे है। ठीक है, एक और है तुंग और भद्रा है ना, तुंगभद्रा, इसके निकट है आपके हम्पी, हम्पी। डन। और आपको यकीन नहीं आएगा, आपको ये यकीन नहीं आएगा बेटा, मैंने जब 2020 में मैपिंग कराई थी, साल 2020 में मैपिंग की क्लास कराई थी मैंने, और शायद 2021 वाला प्रीलिम्स था, 2021 का जो प्रीलिम्स था उसमें आपको सेम सेम क्वेश्चन पूछा गया था। ठीक है, एलिमिनेशन करना पड़ेगा बस आपको, है ना, एलिमिनेशन करना पड़ेगा, क्योंकि जो भी आएगा भाई, अगर तुंगभद्रा के सामने उसने कावेरी लिख दिया तो सीधी, मतलब हम्पी के सामने कावेरी लिख दिया तो ऑब्वियसली सी बात है आप इसको एलिमिनेट करोगे और एलिमिनेशन से आप उत्तर तक पहुंच गए थे वहां पे। चले इसके बाद, इसके बाद मैं एक, एक बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है बेटा यहीं पे, यहीं पे बेसिकली जहां ये एक क्वेश्चन पूछूं आपसे एनवायरमेंट एंड इकोलॉजी का, ये कृष्णा नदी है, इधर बंगाल की खाड़ी में जाके अपना डेल्टा बना रही है, है ना। तो यहां पे इधर तो नदी का जल, इधर समुद्र का जल। सुनो बेटा, इधर नदी का जल, इधर समुद्र का जल, क्या बनेगा?
इकोलॉजिकल कौन सा है ना, कौन सा इकोसिस्टम बनेगा? इधर से नदी का जल, इधर से समुद्र, और यहाँ पे अगर हमारा कोई एक इकोसिस्टम बनना होगा तो क्या बनेगा बेटा? इकोटोन। चलो इकोटोन तो है, लेकिन क्या नाम है उस इकोटोन का? एस्चुरी। यस, कौन है ये बच्चा एस्चुरी वाला? रुद्रांशी पांडे, गजब, बहुत ही बढ़िया, वेल डन। सबसे पहले जिस बच्चे का मुझे, हाँ, ज्वार नदमुख का निर्माण होगा। और इस कृष्णा नदी जब आंध्रा प्रदेश में अपना बंगाल की खाड़ी में अपना डेल्टा बनाती है, तो अब यहां पे आपको, अगर आप इंडिया का मैप देखोगे बेटा, इंडिया का मैप देखोगे ऐसे, तो यहां पे आपको एक, एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी मिलेगी। एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, यहीं पे आपको एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी मिलेगी। इसका नाम मैं ग्रीन कलर से लिख देता हूं या रेड कलर चलेगा। इसका है Krishna, Krishna wild life sanctuary. अब ये फेमस क्यों है? असली मुद्दा आया कि ये इतना फेमस क्यों, सर आपने ये क्यों बताया? तो बेसिकली एक एस्चुरी आपका है ये, और यहां पे याद रखना बेटा, यहां पे दुनिया का दुर्लभ है ना, one of the rarest mangrove forest मिलते हैं आपको यहां पे, रेयरेस्ट मैंग्रोव। चलेगा? Krishna wild life sanctuary. Okay, चलते हैं यहां से आगे। ये लिख लिया आपने, ओके। अभी कावेरी से पहले और कुछ भी लिखाना है, इसको मिटा रहा हूं बेटा, ये आपको पीडीएफ में नहीं मिलेगा क्योंकि इसको इरेज करना होगा, क्योंकि मुझे आपको पढ़ाने हैं projects and dams, project and dams. चलो इरोज, इरेज ऑल कर रहा हूं मैं इसको। अब यहां हम देखेंगे wild life sanctuary, oh Krishna river के ऊपर, कृष्णा रिवर के ऊपर हमारे कौन-कौन से प्रोजेक्ट्स या डैम्स है।
अब सुन लो, हाँ हाँ हाँ, रुको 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 रुको, बहुत सारे बच्चे इतने नादान हैं, एक काम कर रहे होंगे कुछ नादान बच्चों का सुन लो, आप में से बहुत सारे बच्चे क्या कर रहे हैं, क्या नादानियाँ कर रहे हो आप, सुन लो। हाँ, आपकी नादानियों को बता देता हूँ। आपका ये ए फोर साइज पेपर होगा, ठीक है, और इसी पेपर का बैक साइड भी होगा, है ना, इसी पेपर का बैक साइड, इसी पेपर का आगे पीछे होता है ना बेटा पेपर, कैसे होता है आगे पीछे पेपर, आपने जाने नहीं, मैं दिखाता हूँ आपको। <clears throat> बहुत सारे बच्चे तो पेपर का आगे पीछे से भी कंफ्यूज हो जाते हैं। This is and this is, तो सेम मैंने आपको दिखाया एक ऐसे और ये पलट के ऐसे। अब सुन लो, ऐसा मैं क्यों बता रहा हूँ, ऐसा क्यों बताया जा रहा है आपको, इतना दिव्य और अलौकिक ज्ञान क्यों दिया जा रहा है। इस दिव्य और अलौकिक ज्ञान का सुनो, मैंने सपोज करो आपको गोदावरी कराई है ना, गोदावरी, गोदावरी रिवर कराई। आप में से बहुत सारे दिव्य जनों ने वही है ना, त्र्यंबकेश्वर से निकली है ऐसे किया होगा, है ना, गोदावरी की राइट हैंड साइड की सहायक नदी, लेफ्ट हैंड साइड की सहायक नदी, और जो जो भी आपको इंफॉर्मेशन मैंने दी है, आपने कुछ सपोज करो यहाँ लिख दी ऐसे ऐसे करके, कुछ ऐसे ऐसे करके लिख दी होगी। और किसी बच्चों का तो कोई रिवर सिस्टम हो सकता है हाफ में ही आ गया हो, उसने इधर ऊपर लिख दिया महानदी, है ना, नीचे लिख देगा वो कृष्णा। आप देखो समस्या क्या पैदा होगी, समस्या क्या पैदा होने वाली है, इन बच्चों को क्या समस्या पैदा होगी। मतलब इसी के बैक साइड पे आपने ये काम कर दिया, इस साइड तो ये, इसके बैक साइड पे ये। अब जब मैं आपको करंट अफेयर कराऊँगा, current affairs of environment and ecology plus geography, और सपोज करो गोदावरी को लेके कोई अपडेट आ गया, है ना, गोदावरी को कृष्णा कावेरी कोई सी परियोजना है, उससे रिलेटेड कोई इकोलॉजिकल सिग्निफिकेंस है, कोई और छोटी बड़ी सहायक नदी चर्चा में आ गई, तो आप कहाँ करोगे? अलग से नोट्स बनाओगे? दिमाग का इस्तेमाल करो। एक पेज का मतलब ये वाला पेज अगर आप यूज कर रहे थे गोदावरी, इस साइड आपका आया तो बैक साइड को प्लेन रखना है, बैक साइड को प्लेन छोड़ना है, चाहे आप हाफ में बनाओ, चाहे वो सपोज करो, सपोज करो ऐसा होता, सुनो कैसा होता, कैसा होता, ऐसा होता, सुन लो, ये पेपर था आपका, इस पर आज हम कृष्णा कर रहे हैं और हो सकता है कृष्णा आपकी यहीं तक समाप्त हो गई, तो आपको ये पीछे वाला पेज भी खाली ही छोड़ना है बेटा।
आप क्या कर रहे हैं, इसी में ही है ना, इसको मुश्किल से 10-12 आपकी मेजर रिवर्स है। एक गंगा वाली हो गई, एक सिंधु वाली हो गई, एक ब्रह्मपुत्र वाली, महानदी वाली, कृष्णा, कावेरी, गोदावरी, नर्मदा, तापी कर लेंगे हम। ये आपको 10-12 पेज ही तो रखने थे। चलो अब ये बात मैं हमेशा ही बोलता हूं आपको, जो भी कोई टॉपिक पढ़े, कोई सिंगल टॉपिक जैसे ही एंड हो उसके बैक साइड को खाली छोड़ के चलो। प्लेन ही रखा है जिसने बड़ा अच्छा है, जिसने प्लेन रखा है उसने बड़ा अच्छा काम किया। चलो वापस आ जाओ। अभी हम करते हैं कृष्णा के ऊपर, कृष्णा नदी के ऊपर कौन कौन से प्रोजेक्ट्स हैं और डैम्स हैं। पहला है मालप्रभा। मालप्रभा रिवर पे ही मालप्रभा डैम है। चलो उसके बाद है उज्जैनी, उज्जैनी डैम, याद रखना बेटा उज्जैनी, इसी को हम भीमा डैम भी बोलते हैं, भीमा, भीमा डैम। ठीक है, किस रिवर पे है? भीमा रिवर पे। ठीक, तीसरा, तीसरा है श्री सलेम, श्री सलेम प्रोजेक्ट है। चलो फिर है कोयना, कोयना डैम। फिर नागा अर्जुन सागर, इसी में आपका नागार्जुन सागर से पहले हम एक लिख देते हैं अलमाटी, अलमाटी डैम। ओके, उसके बाद नागा अर्जुन सागर, ठीक है। उसके बाद प्रकाशम बैराज इसी पे ही है। ओके, और उसके बाद है तुंगभद्रा।
चलेगा? तो कैसे याद करेंगे, है ना? माल प्रभा को एम से, उज्जैनी को यू से, श्रीशैलम को एस से, कोयना को के से, अलमाटी को ए से, नागार्जुन को एन से, प्रकाशम को पी से और तुंगभद्रा को टी से। तो क्या हो गया भैया? मुस्कान क्या करना है? प्रीलिम्स परीक्षा पास करनी है। किसके साथ? मुस्कान के साथ। तो कृष्णा नदी, मुस्कान पीटी, प्रकाशम बैराज, तुंगभद्रा, मालप्रभा, उज्जैनी जिसको भीमा भी बोला, श्रीशैलम, के से कोयना, ए से अलमाटी, एस से एन से नागार्जुन सागर। चलेगा? जल्दी से बताइए, इज इट ओके? अब अगर आप पूछो कि ये इस स्टेट, मतलब जो इस रिवर का रिवर बेसिन है ना, रिवर बेसिन किन किन राज्यों से होके बहती है, ये तो कराना मैं भूल ही गया है ना, किन किन राज्यों से इसका बेसिन किन किन राज्यों में है, मतलब इस रिवर का बेसिन कौन कौन से रिवर बेसिन में कौन है इसके, इसके रिवर बेसिन में महाराष्ट्र, कर्नाटका, तेलंगाना एंड आंध्र प्रदेश। चलो तो मुस्कान पीटी, चले यहां से। इसमें आपको दो तीन पे मैं स्टार लगा देता हूं जो एग्जाम में पूछे जाने की पूर्ण संभावना रहेगी और यूपीएससी जहां आपको ट्रैप करेगा, स्टार लगा लो बेटा, है ना, उज्जैनी पे, यहां पे आपको ट्रैप करेगा, ये पूछे जाने की पूरी संभावना है। देन अगेन इधर पूछे जाने की पूरी संभावना है।
इनको तो आप जरूर याद रखें। यूपीएससी क्वेश्चन कैसे पूछेगा बेटा, यूपीएससी क्वेश्चन कैसे पूछेगा? एक साइड दे देगा नदी, एक साइड नदी दे देगा, दूसरी तरफ दे देगा बांध या परियोजना, बांध या परियोजना, और यहां पे गोदावरी, ओके, यहां पे गोदावरी के बाद महानदी भी दे सकता है, और इधर नर्मदा दे देगा, और इनके सामने कोई भी एक प्रोजेक्ट दे देगा एक्स वाई जेड जो भी होगा। फिर बोलेगा उपयुक्त में से कौन सही सुमेलित है, उपयुक्त में से कौन सही सुमेलित। इस टाइप का क्वेश्चन पूछने वाला है वो आपसे। यही पैटर्न है रिवर पे, चाहे नदी उसकी सहायक नदी होगी, ओके, नदी उस पे बांध या परियोजना होगा, नदी या साइड में कोई कल्चरल साइट होगी। लास्ट थ्री ईयर से यूपीएससी का पैटर्न यही है नदियों से क्वेश्चन पूछने का। लास्ट टू थ्री ईयर से इसी पैटर्न पे क्वेश्चन पूछ रहा है। दिस इज पैटर्न, इसी पैटर्न पे क्वेश्चन पूछता है वो। ओके, नेक्स्ट चलते हैं, अभी नेक्स्ट चलते हैं। इसके बाद अच्छा कहानी तो सुन लो क्या क्या लिखी हुई थी, है ना। कृष्णा, कृष्णा नदी पूर्व दिशा में बहने वाली दूसरी सबसे बड़ी नदी है, महाबलेश्वर के निकट से निकलती है, लगभग 1400 किलोमीटर की लंबाई है। कोयना, तुंगभद्रा, भीमा सहायक नदियां है। नदी का कुल जल ग्रहण क्षेत्र का 27% महाराष्ट्र में है, 44% कर्नाटक में है और 29 परसेंटाइल आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में पड़ता है। तो यही इसको याद रखना। यहां पे, यहां पे इस टाइप का स्टेटमेंट आ सकता है कि यहां पे मैंग्रोव फॉरेस्ट है इसके, तो आप ये सोचो मैंग्रोव तो तटीय वनस्पति है, तो क्या भैया नदी भी तो जाके बंगाल की खाड़ी में गिर रही है ना, तो मैंग्रोव फॉरेस्ट क्यों नहीं हो सकते यहाँ पे? डेफिनेटली हो सकते हैं। आपको पता है क्या लगता है आपको, क्या होता है, कृष्णा रिवर पूछी और यूपीएससी ने बोल दिया कृष्णा नदी के जो कैचमेंट एरिया में मैंग्रोव फॉरेस्ट मिलते हैं। आप बोलोगे नदी तो फ्रेश वाटर की है, मैंग्रोव तो सलाइन वाटर में। नहीं नहीं नहीं, तो भैया क्या नदी यहां से निकलते निकलते सीधी चांद पे चली जाएगी क्या? तो जा तो रही है कहां, समुद्र में ही जा रही है ना, बाद में बंगाल की खाड़ी में। ठीक है।
आ जाओ अभी कावेरी पे आ जाते हैं। कावेरी रिवर, कावेरी नदी, कावेरी। अगेन दिस इज प्रायद्वीपीय भारत और यहां पे है आपका वेस्टर्न घाट, ठीक, यहीं से, यहीं से आपकी निकल रही है कावेरी। ब्रह्मगिरी की पहाड़ियां है, ब्रह्मगिरी पहाड़ियां कर्नाटक, ठीक है। और कई बार इसको यहीं पे मिलती है ताल कावेरी से, है ना, ताल कावेरी, ये इसका ओरिजिन है, ठीक है, दिस इज ओरिजिन। अब यहां से उत्पत्ति के बाद, यहां से ये अपनी उत्पत्ति के बाद चलती है, चलती है, चलती है, साउथ ईस्ट डायरेक्शन में चलती है और यहां पे चली गई बंगाल की खाड़ी में। और बंगाल की खाड़ी में जाने के बाद ये क्या करती है, अपने डेल्टा का निर्माण करती है, बंगाल की खाड़ी। अब, अब क्योंकि यहां पे नदी का क्या है, स्लोप काफी कम है, तो ये नदी क्या करती है, जैसे ही यहां अपने तटीय क्षेत्र में आती है तो इसकी कई बहुत सारी डिस्ट्रीब्यूटरीज, बहुत सारी वितरिकाएं निकलती है, है ना। जैसे गंगा में से हुगली उसकी एक वितरिका है, ऐसे बहुत सारी वितरिकाएं निकलती है। तो इतनी सारी वितरिकाएं, अरे भाई नदी की अवसाद को वहन करने की क्षमता क्या हो गई, डिपॉजिट्स को कैरिंग कैपेसिटी जो उनको लेके जाने की जो क्षमता है वो कम हो गई। तो अब क्या करेंगे बाद में, इधर उधर हर जगह फैल जाएगा जल। तो बहुत सारी डिस्ट्रीब्यूटरीज इसकी बनती है, निकलती है यहां पे, तो एक वृहद डेल्टा का निर्माण होता है कावेरी के बंगाल की खाड़ी में, वृहद डेल्टा का निर्माण। तो बंगाल की खाड़ी में एक वृहद डेल्टा बनाती है, वृहद डेल्टा का निर्माण करती है। इस डेल्टा का नाम है, इस, इस डेल्टा को क्या बोलते हैं, garden of southern India, garden of southern India.
Is it clear? और डेल्टा कहां बनाती है अपना? तमिलनाडु, तमिलनाडु। अब जो नीलगिरी है ना, नीलगिरी का जो पहाड़ी क्षेत्र है वो क्या कर रहा है बेटा, इस पूरे रिवर ट्रैक को ना दो हिस्सों में बांट दे रहा है। मतलब जो नीलगिरी पहाड़ियां है ना, नीलगिरी पहाड़ियां इस पूरे रिवर ट्रैक को दो हिस्सों में मतलब बांट देती है। एक हिस्सा है कर्नाटक का, कर्नाटक का पठार, और एक हिस्सा है तमिलनाडु का पठार। तो एक तरफ हो गया कर्नाटक और एक तरफ हो गया तमिलनाडु। तो यहां पे लिख देता हूं नीलगिरी इस नदी बेसिन को, नीलगिरी क्षेत्र इस नदी बेसिन को दो भागों में बांट देता है। एक है कर्नाटक पठार, दूसरा है तमिलनाडु पठार। ठीक है, upper catchment area, lower catchment area, ये वाला कर्नाटक, ये वाला तमिलनाडु। अब याद करो बेटा, याद करो, याद कीजिए क्या करना है गुरुजी, याद ये तो बता दो। याद करो, जैसे मैंने बताया था मानसून आता है, मानसून ये लो, ये मानसून, ठीक है, एक मानसून ये, तो ये तो है हमारा south west monsoon, south west monsoon. तो ये वाला इसके यहां पे पैरेलल निकल जाता है, पैरेलल निकल जाता है, ओके। लेकिन शीत ऋतु में एक और, शीत ऋतु का जब टाइम आता है, जब शीत ऋतु होती है, शीतकाल में एक और मानसूनी पवनें चलती है जिसको हम बोलते हैं उत्तर पूर्वी monsoon, north east monsoon, north east monsoon. तो अब हो क्या रहा है सुन लो, अब हो क्या रहा है कावेरी नदी के क्षेत्र में, ठीक है। ये कावेरी नदी का बेसिन एरिया है बेटा, दिस इज अब जो इसका अपर वाला पार्ट है, अपर कैचमेंट एरिया है या कर्नाटक के पठार वाला क्षेत्र है, उसको ज्यादा वर्षा किससे मिलती है? साउथ वेस्ट मानसून से। लेकिन जो नीचे तमिलनाडु वाला हिस्सा है, ये तमिलनाडु वाला हिस्सा है, इसको किससे वर्षा मिलती है? नॉर्थ ईस्ट मानसून से। तो कावेरी नदी दक्षिण भारत की, प्रायद्वीपीय भारत की ऐसी नदी है जिसको जल प्राप्ति दक्षिण पश्चिम मानसून से भी होती है और उत्तर पूर्वी मानसून से होती है। यही कारण है कि ये साउथ इंडिया में ये एकमात्र ऐसी आपकी रिवर है जो ऑलमोस्ट पेरेनियल रिवर है, बारहमासी, लगभग बारहमासी नदी है। ठीक है, तो क्या लिखेंगे इसके बारे में? Almost perennial river, almost perennial river. कारण क्या है? South west monsoon plus north east monsoon, दोनों से वर्षा की प्राप्ति। और क्योंकि दोनों का टाइम अलग है, ये ग्रीष्म काल में प्रभावी होता है तो ग्रीष्म ऋतु में तो इससे पानी है और शीत ऋतु में इसकी वजह से जल है। कुछ इस पे वाटरफॉल भी है बेटा, वाटरफॉल भी है इस पे, वाटरफॉल भी है, उनके भी नाम देख लेते हैं। वाटरफॉल, जलप्रपात, शिव समुद्रम, फिर है होगेनक्कल वाटरफॉल्स। ये, ये वाटरफॉल इसी पे है, जलप्रपात है शिव समुद्रम और होगेनक्कल वाटरफॉल। अब ये नदी क्या करती है, अपने बेसिन क्षेत्र में, ये नदी अपने बेसिन क्षेत्र में एक आइलैंड का भी निर्माण करती है, आइलैंड का निर्माण करती है, एक आइलैंड का निर्माण करती है ये नदी अपने बेसिन क्षेत्र में। क्या नाम है उसका? श्रीरंगम, श्रीरंगम आइलैंड।
और एक विचित्र घटना है यहां पे, एक और विचित्र घटना है यहां पे, कावेरी के बेसिन में यहां पे आपको एक कावेरी क्रेटर देखने को मिलता है बेटा, है ना, कावेरी क्रेटर। अरे सर क्रेटर तो ज्वालामुखी के टाइम पे कुछ कुछ पढ़ा हुआ था, यस, तो कावेरी क्रेटर मिलता है कावेरी नदी के बेसिन में। अब ये क्रेटर कैसे बना कि सर क्या ये किसी ज्वालामुखी गतिविधियों से बना? इसके बारे में कहा जाता है कि जो ये कावेरी क्रेटर है आज से 80 करोड़ से 55 करोड़ वर्ष पूर्व, 55 करोड़ वर्ष पूर्व एक क्षुद्र ग्रह के प्रभाव से क्षुद्र ग्रह आके टकराया होगा, ये ऐसी संभावना है, क्षुद्र ग्रह के प्रभाव से निर्मित कावेरी क्रेटर। डन, समझ में आ रहा है? समझ में आ रहा है, बहुत ही बढ़िया। एक बार आपके कमेंट, कई बार फोन हैंग हो जाता है तो आपके कमेंट देखने में असुविधा हो जाती है। अच्छा, अब क्योंकि इसमें साल भर, देखो, क्योंकि इसमें साल भर जल मिलता है, इस कारण से इसको दक्षिण की गंगा भी बोलते हैं, दक्षिण की गंगा। किस कारण से? वर्ष भर जल रहता है, लगभग, है ना, लगभग वर्ष भर इस भर इसमें जल मिलेगा, तो इसे दक्षिण की गंगा भी कह रहे हो। इसकी लंबाई कितनी होगी? अगर बात करें लंबाई, है ना, लंबाई लगभग लगभग 800 किलोमीटर, लगभग 800 किलोमीटर इसकी लंबाई है।
अब कितने राज्यों से होके बह रही है, राज्य को देख लो, राज्य कौन कौन से राज्यों से होकर बहती है, राज्य देख लेते हैं, स्टेट्स है ना, किन किन स्टेट से होके जाती है। कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु और यूटी आपकी Puducherry. One state and UT हो गया बेटा, है ना, स्टेट एंड यूटी। टू थ्री। बेटा गोदावरी को भी दक्षिण की गंगा कहते हैं, लेकिन वो उसका रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू से बोलते हैं उसको, है ना, धार्मिक। जैसे उत्तर भारत में गंगा का अपना एक धार्मिक महत्व है, उसी तरह से दक्षिण प्रायद्वीपीय भारत में गोदावरी का एक धार्मिक महत्व है, ठीक है, उस वजह से वो भी गंगा कहलाई जा रही है। अब आते हैं इसकी सहायक नदियां, इसकी सहायक नदियों की बात करते हैं। सहायक नदियां तो पहले लेफ्ट हैंड साइड की सहायक नदी करेंगे। लेफ्ट हैंड साइड की हैरांगी, हेमावती, शिमशा और, और अर्कावती, ठीक है, Arkavati, Arkavati river, Shimsha river, Hemavati river, Harangi river. इधर से राइट हैंड साइड से, ये तो लेफ्ट हैंड साइड हो गया, इधर से आएगा लक्ष्मण तीर्थ, लक्ष्मण तीर्थ रिवर हो गया। उसके बाद लक्ष्मण तीर्थ, लक्ष्मण तीर्थ के बाद आएगा काबिनी, काबिनी, काबिनी रिवर। उसके बाद सुवर्णवती, स्वर्णवती रिवर, भवानी रिवर और अमरावती, अमरावती रिवर। हेरांगी, हेमावती, शिमशा, अर्कावती, अर्का है ना, के के बाद ए और है। और इधर है लक्ष्मण तीर्थ, काबिनी, स्वर्णवती। स्वर्णवती है बेटा, स्वर्ण रेखा नहीं, याद रखना, स्वर्ण रेखा भी पढ़ाऊंगा अभी आपको। लक्ष्मण तीर्थ, काबिनी, स्वर्णवती, भवानी और अमरावती। चले नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट याद रखना बेटा, गार्डन ऑफ सदर्न इंडिया, ये डिस्ट्रीब्यूटरीज है, ये सब वितरिकाएं है, ये सब वितरिकाएं है, वितरिकाएं डिस्ट्रीब्यूटरीज है, ये कावेरी की वितरिकाएं है ये सब के सब। तमिलनाडु में ये अपना डेल्टा बनाती है। नेक्स्ट चले यहां से प्रोजेक्ट्स देख लेते हैं ना। पहला है कृष्ण राज सागर, कृष्ण राज सागर, ठीक है। सेकंड अमरावती डैम हो गया इस पे एस से। उसके बाद यहां पे मैचूर डैम है बेटा, मैचूर डैम। अब इस मैचूर डैम के जस्ट पीछे एक रिजर्वॉयर बना है, मैचूर डैम के पीछे एक जलाशय है जिसको आप बोलते हो स्टैनली, स्टैनली रिजर्वॉयर। चलो फिर मेकदातु डैम हो गया आपका। उसके बाद भवानी, ये हो गया आपका।
फिर हेमावती, हेमावती रिवर है बेटा। मोस्टली तो नाम आपके, मोस्टली तो जो नाम है आपके क्या हो गए रिवर्स पे, जैसे भवानी है, हेमावती है, अमरावती हो गया। याद रखना कृष्ण राजसागर कृष्णा पे नहीं है बेटा, कृष्ण राजसागर कावेरी पे है। तो इसको हम कैसे याद कर सकते हैं? This is K, this is A, वो एस हो गया, किस पे है? मेटूर पे है। दिस इज मेकदातु और दिस इज भवानी और ये हेमा। तो आपने क्या कहा है ना, आप क्या कह रहे हो, आप किसी को कमिटमेंट कर रहे हो, है ना। आपने हेमा को बोला, क्या बोला? कसम भवानी। तो हेमावती, कृष्ण राजसागर, अमरावती, स्टेनले रिजर्वेयर, मैचूर, मेकदातु, भवानी। तो कसम भवानी है ना, थोड़ा डायलॉग बाजी होगी। चलो डन, वापस से आते इधर, है ना। तो रिवाइज करते एक बार, फटाफट रिवाइज करते हैं। अगर बात करें कावेरी नदी की, तो कर्नाटक के अंदर ब्रह्मगिरी की पहाड़ियां है, वहां पे ताल कावेरी से इसका ओरिजिन है, ताल कावेरी से, जहां से निकलती है और अल्टीमेटली अपना जो डेल्टा का निर्माण करती है बंगाल की खाड़ी में, तमिलनाडु में। यहां पे इसकी बहुत सारी वितरिकाएं हैं जिससे बृहद डेल्टा का निर्माण होता है, जिसका नाम रखा हमने garden of South India. Okay, इसकी लेफ्ट हैंड साइड की सहायक नदी देखेंगे तो Harangi, Hemavati, Shimsha, Arkavathi right hand side पे है, लक्ष्मण तीर्थ, काबनी, स्वर्णवती, भवानी, अमरावती। ओके, ये कावेरी रिवर एक आइलैंड का निर्माण बना करती है जिसका नाम है श्रीरंगम आइलैंड। और कुछ इंपॉर्टेंट बात, जलप्रपात हो गया, शिवा समुद्रम और होगेनकल वाटरफॉल हो गया। और ऑलमोस्ट पेरेनियल रिवर है क्योंकि ये साउथ वेस्ट मानसून से और नॉर्थ ईस्ट मानसून दोनों से इसको जल प्राप्त होता है। और नीलगिरी क्षेत्र मैंने इसको बताया था दो हिस्सों में डिवाइड करता है, जो इसका अपर एरिया है कर्नाटक वाला और जो लोअर एरिया है इसका तमिलनाडु वाला। यहाँ पे एक कावेरी क्रेटर भी है। कावेरी क्रेटर के बारे में मैंने बताया था, लगभग 80 करोड़ साल से 55 से 80 करोड़ साल के बीच में ये निर्मित हुआ है, किसी क्षुद्र ग्रह के प्रभाव से निर्मित है। और अगर इसका एरिया देखें किन किन क्षेत्र में या किन किन राज्यों में ये है, कर्नाटक, केरल, तमिलनाडु एंड यूटी हमारा पुदुचेरी, क्योंकि ऑलमोस्ट साल भर इसके अंदर जल रहता है, इसीलिए हम इसको दक्षिण की गंगा भी बोलते हैं। तो I hope this is clear, ठीक है, ओके। फिर एक बार इसका भी कर लेते हैं एक क्विक रिवीजन, हम गोदावरी का भी एक क्विक रिवीजन ले लेते हैं, गोदावरी का, ठीक है। तो अगर हम बात करें गोदावरी रिवर के बारे में, तो गोदावरी रिवर अगर देखें तो इसके पश्चिम में वेस्टर्न घाट है, इसके नॉर्थ में बालाघाट रेंज है और इसके साउथ ईस्ट में आपका ईस्टर्न घाट है। ये आप, sorry, this is not Godavari, this is Krishna, this is Krishna, this is Krishna. तो वापस से शुरू करते हैं, कोई बात नहीं, वापस से शुरू करते हैं, वापस से शुरू करते हैं, वापस से शुरू करते हैं। तो अब बात करते हैं कृष्णा रिवर की, इसका ओरिजिन क्या है, इसके लेफ्ट हैंड साइड की ट्रिब्यूटरीज कौन सी है, राइट हैंड साइड की कौन सी ट्रिब्यूटरी है, कौन कौन से डैम है और इसका और क्या सिग्निफिकेंस है, इसके बारे में महत्वपूर्ण क्या है। तो शुरुआत करते हैं, आइए। ये कृष्णा रिवर इसके पश्चिम में मतलब वेस्टर्न घाट है, नॉर्थ में Balaghat range, then south east में ईस्टर्न घाट, यहां से जाती है और bay of Bengal, bay of Bengal में अपना डेल्टा का निर्माण करती है और आंध्र प्रदेश। तो इसके डेल्टाई क्षेत्र में मैंने आपको पहले ही बताया था एक कृष्णा वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज है जो वर्ल्ड के रेयरेस्ट मैंग्रोव फॉरेस्ट के लिए ये जानी जाती है। अब बात करते हैं इसका ओरिजिन। ओरिजिन कहां से है? महाराष्ट्र महाबलेश्वर से निकलती है। और उसके बाद इसका लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड की रिवर्स की बात करें तो एक छोटी सी रिवर है डॉन, देन भीम है, भीमा, भीमा है, भीमा के साथ सेना इसकी सहायक नदी है। मूसी, हलिया, पलेरू, मुनेरू, ये left hand side. Left hand side पे दो और छोटी रिवर है, डिंडी और पेड्डावागु रिवर्स हो गई। राइट हैंड साइड पे कोयना, वरना, पंचगंगा, दूधगंगा, घाटप्रभा, मालप्रभा, तुंगभद्रा, ये ऐसे हो गई। उसके बाद मैंने आपको क्या बोला था, ये इकोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से इसको बड़ी ही विनाशात्मक रिवर माना जाता है क्योंकि मानसून पीरियड में ये जबरदस्त सॉइल इरोजन करती है। तो प्रायद्वीप में, प्रायद्वीप भारत की ये पूर्व की ओर बहने वाली दूसरी सबसे बड़ी रिवर है। इसके ऊपर फिर हमने कुछ टेम्पल्स की बात की थी। टेम्पल्स में अगर हम बात करें माल प्रभा के ऊपर हमने देखा था एहोल, बादामी और पट्टादकल के टेम्पल्स थे, और तुंगभद्रा पे हमने देखा था हम्पी। तो this is all about.
कृष्णा। आई होप ये आपको क्लियर हुआ होगा। गुड। जैसे ही हमारी ये सारी रिवर्स हो जाएगी, सिंध जैसे हिमालय वाली हो गई और ये हो गई, उसके बाद एक दिन मतलब बीच में एक दिन में क्लास रखूंगा सिर्फ क्विक रिवीजन की, ताकि सारी रिवर्स आपकी उंगलियों पे हो जाए। मतलब बहुत ही रैपिड फायर मोड में वो हमारी क्लास होगी उस दिन वाली। ओके, अगर इसके प्रोजेक्ट्स की बात करें, डैम्स की बात करें, तो फॉर्मूला है हमारा मुस्कान टी। ओके, नेक्स्ट आई हमारी नर्मदा। तो ये नर्मदा, तापी, लूनी और ये कुछ छोटी नदियां, इनको हम करेंगे कल। तो साढ़े पांच बजे मैं आपसे मिलूंगा, साढ़े पांच बजे मैं आप लोगों से मिलने वाला हूं भूगोल के योद्धा। ये हमारी सीरीज होगी और टेस्ट सीरीज है बेसिकली। ये हमारी geography प्रीलिम्स 2023 को टारगेट करके बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। आओ मेरे साथ देखो। geography एनवायरनमेंट तो मेरी क्लास से बाहर नहीं जाएगा, कंसेप्ट वाला मैंने जितना भी पढ़ा दिया। ओके, और अगर कोई बाउंसर क्वेश्चन आ गया तो आपको ऐसा नहीं मिलेगा कि सर फला बुक में था, फला क्लास में था, वहां पढ़ा था, आपकी क्लास में नहीं था। ऐसा कभी भी नहीं होगा, कभी भी नहीं। ठीक है, एनवायरमेंट एंड इकोलॉजी का ये मेरा बैच कोर्स चल रहा है। अगर आप चाहते हो कि एनवायरमेंट में भी क्वेश्चन आपकी रेंज से बाहर ना जाए तो आप मेरे इस प्लस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं NAVEEN1 रेफरल कोड के साथ, ये आप परचेज कर सकते हैं। geography ऑप्शनल भी आप NAVEEN1 रेफरल कोड से परचेज कर सकते हैं। कंप्लीट कोर्स हो चुका है बेटा, टोटल 167 लेक्चर है हिंदी माध्यम में। आई एश्योर यू इससे जबरदस्त कोर्स, और जब इस आप कोर्स को कर लेंगे तो उसके बाद आपका जो अंडरस्टैंडिंग है इस एग्जाम को लेके और जीएस पेपर 1 2 3 में आपको जिस तरीके से मदद करने वाला है वो बड़ा ही अद्भुत है। ओके, तो ये भी आप कर सकते हो। और आंतरिक सुरक्षा पे प्लस कोर्स है, ये भी आप देख सकते हो मेरा। कुछ मेरी Special Classes की डिटेल्स और प्लस कोर्स की अगर आपको पूरी डिटेल चाहिए तो geography optional, ethics, internal security, environment and ecology, geography GS, ये सारे कोर्स आप मेरे प्लस पे देख सकते हैं रेफरल कोड NAVEEN1 के साथ। जैसे ही आप ये रेफरल कोड लगाओगे आपको डिस्काउंट तो मिलेगा ही मिलेगा, साथ के साथ मेरी गाइडेंस भी मिलेगी आपकी इस पूरी यूपीएससी की जर्नी में। फ्री क्लासेस में आप भूगोल के योद्धा, art and answer, art of answer writing, essay writing, English compulsory ये देख सकते हैं। Special Classes में आपदा प्रबंधन, निबंध लेखन, नैतिकता की अदालत, ये Special Classes आप अनअकैडमी ऐप को डाउनलोड करके देख सकते हैं, या तो गूगल प्ले से डाउनलोड कर लेना, और जिनके पास एप्पल डिवाइसेस है वो एप्पल के ऐप स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। लास्ट माइल प्रोग्राम उस ये प्रोग्राम है उन बच्चों के लिए जिन्होंने 2022 की मुख्य परीक्षा पास कर ली है। अब अंतिम पायदान इंटरव्यू की तैयारी के लिए आपको कहीं भी भटकने की जरूरत नहीं है, क्योंकि लास्ट माइल में आपका डेफ, आपकी हॉबी, आपके करंट अफेयर, स्टेट नॉलेज, आपकी ओवरऑल पर्सनैलिटी को फ्री ऑफ कॉस्ट ग्रूम किया जा रहा है। जबरदस्त पैनलिस्ट है हमारे, इसमें ब्यूरोक्रेट्स है, टॉप एडुकेटर्स और प्रोफेसर्स, ये सब मिलेंगे। और ऑफलाइन सेंटर हमारा ओल्ड राजेंद्र नगर में शुरू हो चुका है। ये 2024 के लिए फाउंडेशन बैच है, 100% सिलेबस कवरेज होगा 800 प्लस घंटों में। साथ ही साथ आपको प्लस क्लासेस और टेस्ट का भी एक्सेस मिलेगा। तो इवनिंग में मिलते हैं 5:30 बजे, तब तक अपना ख्याल रखना और कल दोपहर वापस 2 बजे मिलेंगे इंडिया ज्योग्राफी क्लासेस में। Bye bye, take care.